हेलो गाइस, आज हम स्टार्ट करने वाले हैं एक्सरसाइज 5.5 का क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ सॉल्व करते हैं। तो उस पहले के क्वेश्चंस में हम लोग क्या करते थे सबसे पहले कि हम y मान लेते थे, बट इसमें क्या है कि हमें इसमें dy by D x निकालना है। तो सॉल्व करते हैं। तो आपने सिंपली करना कुछ नहीं है, ये जो हमारे फंक्शंस दे रखे हैं तो इसे हम सिंपली u और v मान लेते हैं। ओके, देन उसके बाद x के सापेक्ष avkalan कर देते हैं। तो क्या है हमारा u equal to क्या हो जाएगा हमारा x y हो जाएगा। देन v क्या हो जाएगा हमारा y के पावर में x। तो तो क्या होगा, ये इतने की जगह पर क्या है u है, तो ये हो जाएगा u देन प्लस इतने की जगह पे क्या है v है, तो ये हो जाएगा v इक्वल टू में क्या चल रहा है वन। तो इसे सिंपली हम कर देंगे x के सापेक्ष avkalan करने पर। तो सिंपली हम कर देंगे x के सापेक्ष avkalan, तो ये हो जाएगा d u by d x plus d v by d x. Then अगर इसका avkalan करेंगे तो क्या होगा, ज़ीरो हो जाएगा, क्योंकि avkalan में जब भी कोई कांस्टेंट वैल्यू आता है तो उसका avkalan करने पे शून्य आता है। तो अब सिंपली इसको ले लेंगे तो ये हो जाएगा हमारा u equal to x के पावर में y। अब क्या है, फलन के ऊपर फलन आ गया है, तो हमें क्या मानना पड़ेगा, लॉग मानना पड़ेगा। तो हम ले लेते हैं दोनों पक्षों में लॉग लेने पर, तो लॉग ले लेते हैं हम दोनों पक्षों में, तो ये हो जाएगा log u equal to log x के पावर y। तो लॉगरिथम प्रॉपर्टी के नियम से क्या होता है सिद्ध कि अगर जब भी log m by n में हो, n by m के रूप में हो, तो क्या होता है, पावर हमारा हमेशा आगे आ जाता है। तो सेम ईयर यहाँ भी ये हो जाएगा log u equal to y क्या हो जाएगा, आगे आ जाएगा, तो y इंटू लॉग एक्स। तो अब सिंपली हम कर देंगे x के सापेक्ष avkalan, तो x के सापेक्ष avkalan करने पर, तो x के सापेक्ष avkalan कर देंगे तो ये हो जाएगा d log u by d x then equal to d y dot log x by d x.
तो वन लॉग का क्या होता है avkalan? वन बाई एक्स होता है, बट एक्स की जगह हमारा क्या देखा है यू, तो ये हो जाएगा one by u into d u by d x. अभी हमने लॉग का avkalan किया तो वन बाई यू आया, देन हम यू का avkalan करेंगे तो ये हो जाएगा d u by d x equal to, अब यहाँ पर दो फलन के गुणनफल वाला फॉर्मूला अप्लाई होगा, तो ये हो जाएगा पहला फलन इंटू दूसरे फलन का avkalan, देन प्लस दूसरा फलन इंटू पहले फलन का avkalan. आप बस करते जाइए, उसमें आइडिया लगने लगेगा, तो आपको यहाँ से दिखने लगेगा कि ये d y by d x यही हमें फाइंड आउट करना है, इसी के जरिए हमारा d y by d x find out होगा। तो अब simply one by u into d u by d x, तो इसका कर देते हैं avkalan, ये हो जाएगा वाई, लॉग एक्स का avkalan क्या होता है one by x, then plus ये हो जाएगा log x into d y by d x, then d u by d x equal to, तो अब इस एक्स को हम क्या करेंगे, सिंपली ऊपर भेज देंगे। हाँ, तो ये भेज देंगे हम ऊपर, तो ऊपर जाने से क्या होता है, ये इन्वर्स में हो जाता है, देन इनटू में हमारा क्या है वाई है, देन प्लस ये हो जाएगा log x into d y by d x, then इस यू को हम सिंपली भेज देंगे ऊपर, तो ये हो जाएगा d u by d x equal to u को ऊपर भेज देंगे, तो यू को ऊपर भेज देंगे तो यू जैसे कि यू है तो ये यू को ऊपर भेजा तो ये हो जाएगा x inverse into y plus log x into d y by d x, then d u by d x equal to u का वैल्यू आपने निकाला था, क्या था यू का वैल्यू, यू का वैल्यू आपने एक्स के पावर वाई निकाल रखा है। हाँ, तो इतने के जगह पर हम, सॉरी, इतने के जगह पर हम इतना इसका मान रख देंगे, ठीक, तो इतने के जगह पर हम इतना रख देते हैं, तो क्या है यू के जगह पर एक्स के पावर में y, then bracket x minus y plus log x into d y by d x. तो अब सिंपली क्या करेंगे, इसका इंटू कर देंगे, तो ये हो जाएगा d u by d x equal to x. तो यहाँ पर समझने वाली ये बात है कि अगर हम जब एक्स से इसमें इंटू करेंगे तो ये पावर जो है ना, ये पावर इसमें ऐड हो जाएगा। कैसे, जैसे कि अगर यहाँ पर जैसे क्या दे रखा है, एक्स के पावर में वाई, देन यहाँ भी क्या है इंटू कर देंगे तो ये हो जाएगा माइनस वन इंटू वाई है। तो ये क्या होगा, बेस बेस क्या है, सेम है, तो ये हो जाएगा x y minus one into y. तो सिंपली हमारा ये हो जाएगा इंटू करने पे, तो ये हो जाएगा y minus one into y, then plus इसका अब इसमें भी इंटू होगा, तो ये हो जाएगा x y into log x into d y by d x, okay, then bracket close. तो ये हमारा d u by d x निकल के आ गया। अभी हमें क्या निकालना है, d v by d x, तो निकाल लेते हैं उसे भी। तो सिंपली हमारा यहाँ भी हो जाएगा v equal to Y के पावर में x। तो इसमें भी हम क्या ले लेंगे, यहाँ पर भी आप देखें कि फलन के ऊपर हमारा फलन आ चुका है, तो हम इसमें सिंपली लॉग ले लेंगे। तो क्या हो जाएगा, दोनों पक्षों में लॉग लेने पर, तो ये हो जाएगा log v equal to log y by sorry y के पावर में x। तो क्या बताया था मैंने यहाँ पर कि अगर m बाई एन के रूप में हो तो ये हमारा आगे आ जाता है, तो ये हो जाएगा log v equal to x dot log y। तो सिंपली अब करना क्या है, x के सापेक्ष हम कर देंगे avkalan, तो ये हो जाएगा x के सापेक्ष avkalan करने पर, तो ये हो जाएगा d log v by d x equal to d x dot log y by d x. तो इसका avkalan करने पे क्या होगा, तो ये हो जाएगा one by v into d v by d x. Log का avkalan किया तो वन बाई we आया, देन we का भी avkalan करेंगे तो d v by d x आएगा, देन इक्वल टू यहाँ पर दो फलनों के गुणनफल वाला avkalan लगेगा, यानी कि पहला फलन इंटू दूसरे फलन का avkalan प्लस दूसरा फलन इंटू पहले फलन का avkalan. तो क्या होगा, ये वन बाई वी हो जाएगा, then d v by d x equal to ये हो जाएगा एक्स डॉट सिंपली, तो ये हो जाएगा one by y then plus log y into ये कट के क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा, तो वन से इंटू होगा लॉग वाई का, तो लॉग वाई ही रह जाना है। ओके, सिंपली हमें करना क्या है, अब इस वाई को हम ऊपर भेज देंगे, ठीक। तो ये हो जाएगा one by v into d v by d x equal to y को ऊपर भेजेंगे तो ये हो जाएगा एक्स डॉट वाई इनवर्स में वाई हो जाएगा, देन प्लस ये हो जाएगा लॉग वाई।
तो अब सिंपली हम इस v को हम भेज देंगे ऊपर, तो ये हो जाएगा d v by d x equal to v को ऊपर भेज देंगे, तो ये हो जाएगा ब्रैकेट में v x dot y inverse plus log y। तो देन आपने v का एक वैल्यू निकाल रखा था, तो v का वैल्यू जो है वो है d v by d x equal to क्या है हमारा, y के पावर में x, then x dot y inverse plus log y। Okay, तो सिंपली अब करना क्या है, इस y का हम इसमें इंटू कर देंगे। हाँ, तो कर देते हैं इंटू, तो ये हो जाएगा d v by d x equal to, अब क्या है ये देखिए, अब यहाँ y और ये y क्या है, इसका बेस सेम है, तो क्या हो जाएगा ये, जैसे मैंने यहाँ पर बताया था कि इसका बेस सेम है तो ये क्या हो गया था, जुड़ गया था, तो सेम इसी प्रकार x डॉट क्या है, y है, तो ये हो जाएगा x इसका x, देन ये क्या है माइनस में वन है, देन प्लस ये हो जाएगा, इसका भी इसमें इंटू होगा, इसमें इंटू किए हैं, देन इसका अब इसमें इंटू होगा, तो ये हो जाएगा y के पावर में x log then y। Okay, तो अभी हमारा जो निकल के आया वो क्या था, d v by d x है। हाँ, तो अब हमें इन दोनों का जो वैल्यू है d u by d x, d v by d x का, हम क्या करेंगे सिंपली यहाँ पर पुटअप कर देंगे, जिससे कि हमारा d y by d x आसानी से आ जाएगा। मैं बताता हूँ कैसे। ओके, तो क्या करते हैं हम d u by D x का यहाँ मान रख देते हैं, तो क्या था, ये है x y minus one into y then plus x के पावर में y into log x into d y by d x, then plus में क्या है हमारा, इसका ब्रैकेट क्लोज कर लेते हैं, then plus d v by d x का वैल्यू क्या निकाल रखा था हमने, x dot y x minus one plus y x into log y, then इसका ब्रैकेट क्लोज, देन अब सिंपली यहाँ पर क्या है, जीरो चल रहा है। ओके, तो अब हमें सिंपली क्या करना है, हमें d y by d x find out करना है। तो क्या करेंगे, इसको हम पहले उधर भेज देंगे इक्वल टू के, तो ये रह जाएगा x y inverse y plus x y log x into d y by d x equal to, ये उधर जाएगा तो क्या होगा माइनस में, तो ये हो जाएगा minus x dot y x minus one plus y के पावर में x into log y. Okay, Then अब हम क्या निकाल लेंगे, d y by d x. कैसे, अब यहाँ पर ये क्या है, इसके इंटू में चल रहा है इतना ना, जैसे कि आप मान लीजिए इतना क्या है, इंटू में चल रहा है, तो इंटू से हम सिंपली भेज देंगे इक्वल टू इस साइड, तो कहाँ जाएगा, इसके नीचे। ओके, तो पहले हम लिख लेते हैं ये x dot y x minus one plus y के पावर में x into log y. Then अब ये इतना इंटू में है तो ये इस इक्वल टू के इस साइड आएगा तो क्या होगा, बट्टे के नीचे चला जाएगा। तो भेज देते हैं इसे x y minus one dot y plus x y into log x. तो ये रहा क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ का आंसर। तो सॉल्व करते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टीन। तो ये रहा इसका सॉल्यूशन। तो क्या है इसमें, किसमें भी हमें क्या मानना है, यू और वी मानना है। ओके, तो सिंपली हम इतने को भी यू मान लेंगे और इतने को वी मान लेंगे। पहले वाले क्वेश्चन के जैसे है ये सेम। तो क्या है, ये हमारा u equal to क्या है, y के पावर में x, then v equal to क्या है, x के पावर में y। Okay, तो इतने के जगह पर क्या है हमारा u है, तो इतने के जगह पर यानी कि y के पावर में x की जगह पर हम लिख दें u, then equal to में क्या है, अब इतने की जगह पर हमने क्या माना है, v माना है, तो ये हो जाएगा v। तो इसका सिंपली हम कर देंगे x के सापेक्ष avkalan. तो x के सापेक्ष avkalan करेंगे तो ये हो जाएगा दोनों पक्षों में x के सापेक्ष avkalan करने पर। ओके, तो x के सापेक्ष हम कर देंगे avkalan, तो ये हो जाएगा d u by d x equal to d v by d x. तो अब हमें निकालना क्या है, d u by d x and then d v by d x. तो क्या माना है हमने इतना, तो ये हो जाएगा u equal to क्या है, y के पावर में x। तो अब यहाँ देख रहे होंगे फलन के ऊपर फलन आ चुका है। ओके, तो क्या मानेंगे हम, लॉग मान लेंगे। तो ये हो जाएगा दोनों पक्षों में लॉग लेने पर, तो हम ले लेते हैं दोनों पक्षों में लॉग। तो क्या होगा ये log u equal to log y के पावर में x। तो लॉगरिथम प्रॉपर्टी क्या कहता है, अगर log m by n हो तो क्या होता है, पावर हमारा क्या हो जाता है, आगे आ जाता है। तो ये हो जाएगा n log m हो जाएगा, यही ना। तो सेम ईयर यहाँ भी क्या होगा, ये हो जाएगा log u equal to power जो है हमारा कहाँ जाएगा, log के आगे, तो ये हो जाएगा x dot log y। Okay, तो अब सिंपली हम कर देंगे x के सापेक्ष, x के सापेक्ष avkalan करने पर। तो d log u by d x equal to d x dot log y then d y by. अब सिंपली हम क्या कर देंगे avkalan इसका, तो ये हो जाएगा one by u into d u by d x. तो अभी हमने लॉग का avkalan किया तो वन बाई यू आया, देन यू का avkalan किया तो d u by d x आया। यहाँ पर दो फलन के गुणनफल वाला फॉर्मूला अप्लाई होगा। तो क्या था, पहला फलन, पहला फलन इंटू दूसरे फलन का avkalan, देन प्लस दूसरा फलन इंटू पहले फलन का avkalan. ओके, तो देन यहाँ पर भी क्या होगा, ये हो जाएगा one by u into d v d u by d x equal to, अब कर देंगे avkalan तो ये इसका हो जाएगा one by y then plus ये हो जाएगा log y d x d x cut जाएगा, ये हो जाएगा वन, वन का इंटू कर देंगे तो लॉग वाई से तो इतना ही रह जाना है। देन अब इस वाई को हम भेज देंगे ऊपर, तो ये हो जाएगा one by u into d u by d x equal to y को ऊपर भेज देंगे तो ये इन्वर्स में हो जाएगा, तो एक्स इंटू वाई के पावर में inverse then plus log y. तो अब इस यू को हम भेज देंगे ऊपर, तो ये हो जाएगा d u by d x equal to u को ऊपर भेज देंगे तो ये यू हो जाएगा bracket x dot y inverse plus log y, ठीक। तो ये हो जाएगा d u by d x equal to u का वैल्यू आपने निकाल रखा था क्या, वाई के पावर में एक्स है। ओके, तो इतने के जगह पर हम, सॉरी इतने के जगह पर हम इतना रख देंगे, तो ये हो जाएगा हमारा y के पावर में x into x dot y inverse plus log y. तो ये हो जाएगा d u by d x equal to, आप यहाँ पे क्लियर कर दूँ, अगर जैसे कि यहाँ पर क्या है, ये इसका इसका बेस सेम है, इंटू करेंगे तो, तो ये क्या होगा, x जो है इसमें सिंपली जुड़ जाएगा। कैसे, ये y के पावर में x है और इंटू करेंगे तो ये हो जाएगा, मान लीजिए x है, देन इंटू में ये क्या है, इन्वर्स है, तो ये बेस सेम है, तो क्या होगा x डॉट ये हो जाएगा y x minus one. Okay, तो ये हो जाएगा, इसका इंटू करेंगे तो ये हो जाएगा x डॉट y के पावर में x minus one then plus इसका इसमें भी इंटू करेंगे तो ये हो जाएगा y x के पावर y के power x into log y. Okay, तो अभी हमारा क्या निकल के आया, d u by d x. अब इसी तरह d v by d x निकाल लेते हैं। तो अब निकाल लेते हैं v इक्वल टू क्या है हमारा, x के पावर में y। यहाँ पर क्या था, u के पावर में, u के इक्वल टू में y के पावर x, देन यहाँ पर भी सेम ईयर। तो इसी के तरीके से हम निकाल लेते हैं इसे भी। यहाँ भी फलन के ऊपर फलन है तो इसमें भी हमें क्या मानना होगा, लॉग। तो दोनों पक्षों में लॉग लेने पर, तो सिंपली हम ले लेंगे दोनों दोनों में लॉग। ओके, तो ये हो जाएगा हमारा log v equal to log x के पावर में y। तो यहाँ पर भी m बाई एन के रूप में था, तो यहाँ भी सिंपली ये हो जाएगा y, आगे आ जाएगा लॉग के, तो ये हो जाएगा लॉग v equal to ये हो जाएगा y dot log x। Okay, तो अब सिंपली हम कर देंगे x के सापेक्ष, x के सापेक्ष avkalan करने पर। ओके, तो x के सापेक्ष हम कर देते हैं avkalan, तो ये हो जाएगा हमारा d log v by d x equal to d y dot log x by d x. तो यहाँ पर भी avkalan करेंगे तो ये हो जाएगा one by v into d v by d x equal to, ठीक। तो कैसे हुआ ये, यहाँ पर लॉग का avkalan किया तो वन बाई we आया, देन we का avkalan किया तो ये d v by d x आया। ओके, तो अब यहाँ पर दो फलन के गुणनफल वाला फॉर्मूला अप्लाई होगा। तो क्या था, पहला फलन इंटू दूसरे फलन का avkalan, देन प्लस दूसरा फलन इंटू पहले फलन का avkalan। अब आपको आइडिया लग रहा होगा कि हमें d y by d x यहाँ से फाइंड आउट हो जाएगा। तो ठीक, तो अब यहाँ पर हमें क्या करना है, avkalan कर देना है। तो ये हो जाएगा one by v into d v by d x equal to ये हो जाएगा वाई डॉट वन बाई ये एक्स हो जाएगा, लॉग का avkalan करेंगे तो plus log x into d y by d x. Then simply हमें करना क्या है, इस एक्स को ऊपर भेज देना। तो ये हो जाएगा one by v into d v by d x equal to, इसको ऊपर भेज देंगे तो ये हो जाएगा वाई, पहले हम एक्स को आगे लिख लेते हैं। ओके, तो ये हो जाएगा एक्स इनवर्स वाई प्लस ये हो जाएगा log x into d y by d x. तो अब इस वी को हम भेज देंगे ऊपर, तो ये हो जाएगा d v by d x equal to v bracket x inverse y plus log x into d y by d x. Okay, तो v का वैल्यू था क्या, v का वैल्यू था इतना, तो इतने की जगह पर हम इतना रख देंगे। ओके, तो रख देते हैं, तो ये हो जाएगा d v by d x equal to v का वैल्यू था x के पावर में y, then x inverse dot y plus log x into d y by d x bracket close. तो ये इसका कर देंगे इंटू, देन सिंपली हमें करना क्या, अब इसका हम इंटू कर देंगे तो ये हो जाएगा d v by d x equal to, इसका इंटू करेंगे तो ये हो जाएगा, यहाँ पर भी क्या है, बेस हमारा सेम है तो क्या होगा, जुड़ जाएगा, जैसे हम पिछले वाले में यहाँ किया था, तो ये सेम इसी तरह ये हो जाएगा x y minus one into y then plus ये हो जाएगा log x into d y by d x then bracket close. तो ये हमारा d v by d x निकल के आ गया। देन यहाँ पर इतना इतना निकल के आ गया। तो इतने के जगह पर हम इन दोनों की जगह पर क्या करेंगे, यहाँ पर इसका मान रख देंगे। जैसे डी यू बाई का d u by d x का मान रखेंगे इतने के जगह पर, तो रख देते हैं। तो d u by d x की जगह पर हम रख देते हैं मान इसका कितना है, जैसे कि ये है x dot y x minus one then plus ये है वाई के पावर में x dot log y then equal to d v by d x का था x y minus inverse dot y plus log x into d y by d x, then ये मान लीजिए ब्रैकेट में है, ओके। तो सिंपली अभी हमें करना कुछ नहीं है, हमें ये क्या है इंटू में है ना, इतना मान लीजिए ये इतना क्या है इंटू में है, तो इसे हम सिंपली इक्वल टू को इस साइड भेज देंगे तो ये कहाँ जाएगा, इसके बट्टे के नीचे आ जाएगा, जिससे कि हमारा d y by d x find out हो जाएगा। ओके, तो हम निकाल लेते हैं, जैसे कि क्या है x dot y x minus one then plus y x, ये हो जाएगा लॉग वाई। ओके, अब इतने को जगह हम इतना नीचे भेज देंगे तो ये हो जाएगा बाई, इतने को नीचे भेजेंगे तो ये हो जाएगा x y minus one into y then plus यहाँ पर क्या है अभी भी ये हो जाएगा एक्स के पावर में वाई, देन तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा एक्स के पावर में y into log y equal to में हो जाएगा d y by d x. अब इसे सीधे तरीके से लिख लें तो ये हो जाएगा d y by d x equal to x dot y x minus one plus y power में x into log y by x y minus into y plus x के पावर में y into log y. Okay, तो ये रहा क्वेश्चन नंबर थर्टीन का आंसर।